प्रेस करें प्रेश्ठी यद्य अकनी देव द्वारा महाराज दशरत को हव्यदान हम बड़ी शद्धा और नम्रता के साथ आपकी सेवा में तंपूर्ण रामायन अरपन करते हैं किन्तु इस ख्षमा याचना के साथ कि मर्यादा पूर्शोत्तम भगवान श्री राम चन्र की महिमा को एक तो क्या दस-दस चित्रों में भी नहीं दरशाया जा सकता मंत्रहीनम, क्रियाहीनम, भग्त्यहीनम, सुरेश्वर, यत्पूजितम, मयादेव, परिपूर्णम, तदस्तु में अब हमारी फिल्म का आरंब सीता स्वेंबर से होता है निमंत्रिच शूर वीरो और युद्धव, आज यहाँ आप लोहों के भाग और शक्ती की परिक्षा होगी मानप्रान किया है कि जो इस धनुष को तोड़ेगा मेरी पुत्री सीता उसी के गले में वर्माला डालेगी अब आग लोगों में से जो चाहे वो अपना भाग और शक्ती आजमा सकता है कर दोड़ेगा कर दोड़े पूल कर दोड़े आग हाँ करता है प्रिभुवन विजेता, राज राजेश्वर, महावली शिवभक्त, लंका दिपती रावन. लुसका कजिए कोई राजेश्या, राजेश्या, महावलाने राजेश्या, अीजेश्या, यदेश्या, इस ऊंका दिपती राजेश्या, दिङेश्या, पनला फिरां. जूँआ है जूँआ हुआ हुआँ आपके सम्मती क्या है अपनी तो सासु पिड़ी मिलकर जोर लगाए तो भी ये दनुष टेसेमस नहीं होगा मुझे अपनी भूल का पता चल गया मैंने वीरों के वेश में कायरों और बल्वानों के रूप में निर्बलों को यहां बलाकर अपनी हसी कराई है धनुष उठाने को कौन कहे कोई उसे तिल भर भी हाटाना सका आज मुझे मालूम हुआ कि धर्ती वीरों से विहिन हो गई है अब आप लोग अपने अपने घर पधारे मेरी सीता कुवारी रहेगी और आज से आप लोग अपने आपको शूर वीर योधा समझने की भूल लकरे अपने शब्द वापस लीजिए क्यों आपने श्री राम चंदर के समुद्र जैसे विशाल पॉरुष को नहीं समझा यदि उन्हे गुरुदेव का आशिरवाद मिले तो वो सारे ब्रहमांड को ग्यन की तरह उचाल सकते हैं परवतों को एक ही ठोकर से चूर चूर कर सकते ह और इस धनुष को इस धनुष को वो कमल के दंधन की तरह तुकरे तुकरे कर सकते हैं लक्षमाण राम महाराज जनक बहुत निराश हो चुके हैं धनुष तोड़कर उनका दुख दूर करो आपकी आज्या शिरोधार है गुरुदेव किन्तु मुझे निमंत्रित नहीं किया गया है मैं तुम्हे निमंत्रण दिता हूं स्री राम तुम भी अपना भाग्य आजमाओ जह करें तुम्हें तुम्हें में स्क थेसा रंभा हुदे झाल offers का तुम्हें किया तुम्हें तुम्हें है उवो तुम्हें कि बktionन वleलूदेख से तो आपको सा 머 mayoría जजग फिबयाँ धुम्हें मुदुम्हें.. कर दो दो पता हुआ हूआ जे डटी आ रहाँ कब अ कर दो फुमस्ट एकाँ कर दो पांगा फ्राप्सटरामत जगा की आ कर दो दो कर दो जुल जुल फुल जुल झाल लोग जाराइस तर वाम ली बारेऊफ कर तोगसेश़ी कि ताम माड़ा एंग में चाम जाराइस अर। मेरू! बश्राम! पर्जाम पर भू? पर्जाम पीछे! पहले यह बताओ यह धनश कितने तोड़ा है? आपका ही कोई दास होगा वो दाथ नहीं, मेरा शत्रु है बली हारी है आपकी इस बुद्धी की विश्वमित्र ये बालग कौन है मेरा शिष्य आवधनवेश महाराज दश्रत का पुत्र लक्षमन और ये उसका बड़ा भाई राम है किन्तो इसमें तो कोई भी लक्षन अच्छे दिखाई नहीं देते कैसे दिखाई पड़ेंगे आदमी क्रोध में अंधा जो हो जाता है बालग श्रेष्ट विश्वमित्र ये बालग बहुत बढ़ चड़कर बाते कर रहा है इसे मेरा सुभाव बतला दो वो तो आपके चरण पड़ते ही मालूम हो चुका है तुझे शैस ये मालूम नहीं कि मैंने इसी पर्शे द्वारा 21 बार शत्रियों का नाश किया है तब आपका राम लक्षमन से पाला ना पड़ा होगा लक्षमन तुम मेरे हाथों क्यों अपनी हत्ते अकरवाना चाहता है आप फूंक से पहार उड़ाना चाहते है हमें क्या छुई मुई घास समझा है मैं तुझे निरा मुर्ग समझता हूँ मुर्ग के मु लगने वाले को बुद्धीमान कोई नहीं कहता मैं बड़ा क्रोधी और निर्दाई हूँ तभी अपनी मा का सिर्काट लिया था अब तेरा भी सिर्काट हूँगा दूइट ठेहर रभो मेरा सिर्काट ही है लक्षमन निर्दोष है धनुष मैंने तोड़ा है तूने तोड़ा है, तो तेरा ही सर काटूगा, अब इस धरती बर दो राम नहीं रह सकते, राम रहेगा या पछ राम मेरा परशा क्यों नहीं उड़ता, किसने मेरी सारी शक्ति खीच लिए राम, ये धनुष्क थेंच कर, मेरा संदेह दूर करो बस, बस, मेरा काम पूरा हुआ, परश राम के राम, आपकी जय हो, अब मुझे ना ये अनुष्या ये, और ना ये परशा बसक्ति है स्पाय! मैं आपसे एक बड़ी अक्षी बाद कहना चाहते हूँ यही तुम्हारा गुन है क्या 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 जिसके लिए मैं तुमको हर्दम रीजा रहता हूँ इस बात से आप रिजेंगे नहीं सुरेंगे तो उचल बढ़ेंगे तो शीगर कहो महारानी मैं राजबुरू अशिष्टी जी से मुर्थ पूच कर आ रहे हूँ लड़कों का और एक एक ब्याह करने के लिए नहीं अपने राम को राज सिंखासन देने के लिए करकरी लेकिन लेकिन वेकिन कुछ नहीं सारी प्रजा की इच्छाय की राम राजा बने मेरी वी इच्छाय की राम राजा बने आपको सब की इच्छा का आदर करना ही पड़ेगा मैं सोचता हूँ कि सोचने का समय नहीं शीगरी राज तिलत का प्रबंद कराईए राजगुरू ने कहा है आज से चौदा दिन बीठते पंध्रावे दिन राम का राज तिले किया जाए तो आयोध्या का नहीं सारे संसर का राजा बनेगा इस तरह सारी आयोध्या में आनंद उत्सव होने लगा आज उत्सव का चौदामा दिन है महाराज बश्रत के सनमुख अयोध्या के राजकलाकारों ने मदन दाहन रत्यारम बखिया महादेव की समाधी भंग करने के लिए कामदेव ने रत्राज पसंत का वहन किया अर्दा风 मॉण पसंत कर दोड़िया कि लोड़ में तर्म ने पसंत के लिए उत्स पसंत कर दो खना incorporर बखिया आईबराव लudबमादा प्संत का वह healthy काम देव की पतनी रतीवी अपने स्वामी का साथ दे में आ दिए रहा रहा, जा रहा रहा कर दो क्या रहा क्या खिएियु खितु है झाल झाल हुआ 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 है हुआ हुआ है हुआ हुआ है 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 हुआ हुआ है जब सारे ब्रेत निश्पल हुए तो कामदेव ने अपना अंतिमस्त मदनवान चलाया महादेव की समाधी भंग हुई हुआ है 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 तीजरा नेत्र खुला, उस्से निकली हुई जौरा में काम देव फस्न गुए तुख्यारी रती शिम की शरण गई अन्त में फोले नात प्रसन हुए और रती को वरदान दिया त्रेता युग में कृष्ण के पुत्र के पुत्र अनुरुद्ध के रूप में तुझे तेरा पती मिलेगा मेरी लाडली राज रानी सिसा ये मुखुर करनेगी हटावे दे वो दे लेनी ये दे अले मी वो वस्तर दे दो तो ये अच्छा नुरुद्ध इसी तुझे अच्छा है, बेरे मारानी जी, तभी एक साइक अच्छे है हाँ रे, सभी अच्छे है बेटी, तुम्हे ये सब बहने पड़ेगा मा, सारा को तुझे ही उठाना पड़ेगा कुछ उनको भी तो अरे हाँ, नहे तो भूली गई थी मेंका, चंचला तुम मेरे बहु को अच्छे तरह सजाओ, मैं अपने राम को तैयार करती हूँ मंतरा ऐसे शुबबसर पर देख चलना चाहिए इन्हे तो दिन में भी रतों नी होती है, मारानी कृच्छ ! कृफुम में पर्या तर में परके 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 वे तो! कृफ। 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 मन्थर, क्या हुआ तुझी, ऐसे शुभा उसेर पर रोती क्यों है, बोल तुम्हारे भाग्यों को रोती हूँ भरत के भविश्य को रोती हूँ क्या कहा, चौदा दिन से देख रही तुम्हे कुछ बुध्धी आएगी, पर नहीं आएगी तु कहना कै चाहती है, तुम तो खुशी में अंधी हो रही और तुम्हारे रास्ते में अंगारे बिच्छाए जा रहे कौन बिच्छा रहा है कौशल्या, क्या बक्ती है घर फोड़नी घर तो जोंका त्यो रहेगा, लेकिन इस घर में आज के बाद तुम कुछ न रहोगी क्यों, कल से कौशल्या यहां सब कुछ होगी मुझे खुशी होगी, उसका बेटा राम राजा बनेगा यह सब के लिए सवभाक्य की बात है, लेकिन तुम्हारे लिए दुरभाक्य की बात है मतरा कई कई महराज कौशल्या और सुमित्रा से अधिक तुम्हें प्यार करते हैं इसलिए कौशल्या तुमसे जलती है राम के राजा बनते ही वो तुमसे बदला लेगी उस समय तुम्हारी मुस्कुराहट आंसों में बदल जाएगी जब तुम्हें और तुम्हारे बेटे भरत को दरदर की ठोकरे खाने के लिए राज महल से बाहर निकाल दिया जाएगी अच्छा ही का यही तो इनाम होता है महाराणी चुप रहे नहीं चुप नहीं रहूंगी क्यूंके मैंने तुम्हारा नमक खाया महाराणी राम राजा बने चाहे भर मैं तो दासी की दासी ही रहूंगी फिर भी जो मैंने अपने कानों से सुना तुम्हें भी सुना देना अपनप करते मैं समझती हूं तुने क्या सुना है जब मैं कल रात कौशल्या के कक्ष के पास से जा रही थी तो वो दांत पीस पीस कर कह रही थी क्या कह रही थी राम को राजपत पाले ने दो फिर मैं कई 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 का घमन चूर करूंगी ये बातें तुने ही सुनी या और किसी ने आज से पहले मैंने तुमसे ऐसी बात कभी कही थी? नहीं, तो फिर आज ही क्यों कहने लगी? कहीं, महराज और कौशल्ला ने मिलकर कपड जाल बिचाया भरत को ननीहाल भेजकर राम को राज दे रहे राम को राजा बनानी के लिए महराज से मैंने ही कहा था लेकिन मैं सब कुछ समझती है क्यों कहुशल्ला तुम्हें छोटी बहन की तरह प्यार करती? वो जानती है तुम्हारा बेटा राजा बनने वाला है इसलिए तुमसे अधीक प्रेम करने के लिए उसने राम को सिखाया धन्य है कहुशल्ला था और यह उसने अपने बेटे का जिवनसुखी करने के लिए कौन से हुपाय नहीं कौन-कौन से छल्कपट नहीं रजी kannst और एक माथ तुम्हें जिसने अपने ही तन के बेटे सुख में बहब लगाई अपने ही हैत उसे डर-दर खर बिकारी बनाने की मुर्कता की तुम भरत की मा नहीं, हिर्दयी हीन हो, पापीन हो, हत्यारीन हो रहने दे, अब रहने मिजे रहने दे, कैसे रहने दे दिस भरत को मैंने, अपनी गोदी में खिलाया है ममता भरी लोरिया दी है, सवारा है, दिलारा है उसी भरत को बिख्षा का पाताद बेंके, दर दर बटकते हूँ, कैसे देख सकती हो मैंना देख सकते देख देख देखし उससे पहले मैं अपना सर बटक पटक कर इस पापे जीवन का अलग्त कर दूघी आधं मचा, मचा 하 clear मचा, मचा मचा, मचा मचा मंधर, मैंने घरत को जन दिया है, पर उसकी सच्चमा तू है, तू उसके लिए प्राण दे सकती है, मैं कुछ नहीं कर सकती, कुछ नहीं कर सकती, अब हो भी क्या सकता है, तुम चाहूं, तो सब कुछ हो सकता है, कैसे हैं? मंतरा, मंतरा, अग्या महराज, मचली रानी कहा है, कोब भवन में, कोब भवन में, क्या होगा उने, बचे नहीं मानु महराज, होगा होगा आता है, करते ओे राती ह degradation कि उती होगा है, उत्रा दुम 009 हाथ चुड़ा रही हुआ? मुझसे? क्यों? आप जीवल भर मुझसे चलकपट करते आए मेरे भोले बंसे हमेशा ही नाप उठाते रहे है मालू होता है किसी ने मेरे विरूद तुम्हारे कान भर दिये कान भर दिये नहीं, कान खोल दिये है यह क्या कह रही हो तुम प्रिये? प्रिये? प्रिये कहते हैं आप मुझे और हिर्दै से प्यार करते हैं किसी और को दिखावी के लिए सनमान मेरा होता है और लाब होता है किसी और का बात मेरे मुझसे कहला ही जाती है और बात पूरी की जाती है किसी और की लेकिन आज तक मैंने तुम्हारी बात कुन सी पूरी नी की? आपने मेरे वो दोनों वर दिये? तुने मांगे ही करते? अब मांगती हूँ तु दो क्यों, चार मांगो कहीं वचन भंखिया तो? कहीं, हम रगवनशी हैं इसलिए कहती हूँ एक बार फिर अच्छी तरह सोच लीजे सोच लिया? अगर तुम्हे विश्वास नहीं तो अपने प्रानों से प्यारे राम की सौगंद खा कर कहता हूँ आज तुम जो मांगोगी वही दूँगा मैं अपने पहले वर के बदले भरत के लिए राज मांगती हूँ भरत के लिए राज? क्यों? घबराद है महराज? नहीं मैं तो भरत को ही राज देता किन्तु राम को राज देने के लिए तुम नहीं तो मुझे विवश्व कर दिया था अब ये तैयारियां ये उत्सव एसे होते रहने दीजी और मेरे भरत को बलाकर राज दीजी या तो अपना वचन भंग कीजी वचन भंग नहीं होगा राज भरत को ही दिया जाएगा और मेरा दूसरा वर? वो भी मांग दो तपस्वी बेश में चोद आवर शकिली राम कोवन माई प्यूद चोद आवर का भंग वाष् मंत्रीवर मुझे आने में थोड़ा विलंप हो गया कताजी मेरी प्रदीक्षा कर रहे होंगे हाँ यू राज तो शीक चलिए उदर नहीं, इस और इस और? हाँ, पधारीए, पधारीए माँ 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 ये क्या? क्या हमा है अपु मुझे कुए बातो आ इसने आका अपन किया चुप क्यो है माँ बोलो, बोलो माँ इवाँ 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 तो शीकर बताओ मा राम, महराज से मैंने दो वर लिये है वर? हाँ, मेरा पहला वर है भरत को राजगर्दी मिले इससे बढ़कर आनन मेरे लिये और क्या हो सकता है? राज-काज के बंदोनों से छुड़ा कर आपने मुझ पर बड़ी करपा की है माँ वो मेरे दूसरे वर से दुखी है वो क्या है? बड़ा कठर वर है कहिए माँ तपस्विवेश में चोदा वर्ष के लिए तुम्हे बनवास बास? इतनी सी बात के लिए पिताजी के हरदय पर इतना बड़ा आखात पहुचा है प्रश के बिना जीवन वर्थ होता है आपका ही पुत्र होकर आपके दिय हुए वचन का पालन न कर सकूँए और माता के अच्छा पूरी न कर सकूँ तो ठिकार है मेरे पुत्र धर्पा राम तुम जितना जल्दी यहाँ से हटोगे इनके लिए उतना ही अच्छा है आजया आजया राम तु यहाँ है तेरे पिता जी यग्यशाला में तेरी बाट देख रहे होंगे और मचली मा तेरी सर पर राजमुकर देखने के लिए अधीर हो रही होंगे मचली मा धन्य है उन्होंने आज मुझे सारे संसार का राजा बना दिया क्यों नहीं बनाएंगे आज की यह शुब घड़ी लाने वाली भी तो वही है सच मुझे आज मेरे जीवन की सबसे बड़ी शुब घड़ी है मुझे आशिर्वा दो मा आज जिस महान करता है कब वो मिच तुमारे कंधों पर रखा जा रहा है उसे पालन करने में इश्वर तुमारी सहायता परी सदा तुमारी किर्दी जगमगाती रही अरे-अरे खुशी में रास्ता पर बुल गया नहीं मा सही रास्ते पर जा रहा हूं लेकिन उदर कहा जा रहा है यह वस्त्र उतारने मा क्यों सारे संसार पर राज्य करने के लिए न इन वस्त्रों राबुशनों की आवश्यक्ता होती है न सत्ता की न सेना की राम तो कैसी उल्टी से लिबातें कर रहा है ठीक ही तो कह रहा हूं मा मैं आज 14 वर्ष का महायग्य करने जा रहा हूं महायग्य कहां बन में तो पागल तो नहीं होगे जा कह रहा है कहां जा रहा है मा मैं पिता जी की आग्या से 14 वर्ष के लिए बन जा रहा हूं राज तिलक के बदले, तुझे बल्बास क्यों बेटा? ये तो मैंने नहीं पूछा मा, और क्यों पूछू? पिता जी की आग्या मेरा कर्तब है मेरी आग्या भी तेरा कर्तब है मैं आग्या देती हूँ, तू बन मत जा पुत्र पर पिता से ज्यदा मा का अधिकार होता है मजली मा भी तो मेरी मा है पिता जी के साथ उनकी भी इच्छा है कि मैं चौदे वर्ष के लिए बन जाऊं सीते आ रही है, मैं भी आपके साथ चलूँगी तुमसे बन की कठाईया नहीं सही जाएंगी सब कुछ सह लूँगी पर आपके वियोग बिड़ा मुसे नहीं सह जाएगी समय धीरे धीरे सब कुछ सिखा देगा यही तुम मैं भी कहती हूं स्वामी आपके होटों की मधुर मुस्कान देखकर मैं अपने सारे दुप फुला दूँगी आपके चर्णों में बैठकर मैं अपना स्वार्ग पसा लूँगी परन्तु मजली मा ये बात नहीं मानेगी ज़ि उन्होंने कहा कि राम के साथ सीता के बन जाने से आग्या का भंग होता है तो मैं क्या उत्तर दूँगा तब तो मुझे अपने साथ बन में अवश्य ले चली नहीं तो मा का वचन भंग होगा मा का वचन भंग होगा कैसे पत्नी पत्ती का आधा शरीर होती है मैं भी आपकी अधांकी नहीं हूं क्या आथे शरीर आथे मन से माग की आज्या पालन करेंगे सीते यदि तुम मेरे साथ चलोगी तो लोग कहेंगे कि राम ने अपना दुख कम करने के लिए सीता से भी चौदा वर्ष का बनवास करवाया यदि आप मुझे साथ नहीं ले चलेंगे तो वहीं लोग कहेंगे सुख के समय सीता रखुनात के साथ रही और जब बनवास की घड़ी आई तो उसने अपने पती का साथ नहीं दिया स्वामी क्या आप मेरी बदनामी सहन करेंगे कभी नहीं नात सीते जल्दी श्री राम को ले आओ शुब अमुर्द बीता जा रहा है पर दो हरती क्यों में परीत हुई और क्यों में रुथ आकाश हुआ अभी अभी था राज तिलक और अभी अभी बनवास हुआ एक और थे वचन पिता के वचन विजयी माता की चाल एक और था अबधपुरी का वैभगशाली राज्य मिशाल राम तुमारे अमर त्याग को भूल नहीं सकता इतिहास महलों का मधुमास छोड़के अपना आबन का बनवास रुके जाओ मोरे राज प्यासी अखिया तुम्ही पुकारे रुक जाओ बनवासी राम एक पल भर जलक देख दे पल के करे ले तुम्हें प्रणा रुक जाओ रुक जाओ बनवासी राम रुक जाओ मोरे राम जीवन के सिंगार सजाए हमने घर घर दीप जलाए किसने किया प्रहार के मंगल माला के मोती बिथराए आशा के मंगल दीतों पर आशा के मंगल दीतों पर चले लगाकर पूल वी राम रुक जाओ रुक जाओ बनवासी राम रुक जाओ मोरे राम तू रघुपुल की शान ले चले हम सब की मुस्कान ले चले अवधपुरी से विदा हुए क्या अवधपुरी के प्रान ले चले आशा में क्या छुपे निराशा सुख है क्या दुख काओ पनाओ रुक जाओ रुक जाओ बनवासी राम युक जाओ मुरीराओ nggak प्रूपली वे प्रोप ये वार। अब रत लोटा ले जाएए मंत्री बार्ष मैं आप लोगों को छोड़ कर कैसे जाम आयोध्या के लोग पुछेंगे महाराज पुछेंगे के मेरा राम कहा है तो मैं उन लोगों को क्या उत्तर दूंगा श्री राम श्री राम प्रभु राम चंद्रकी प्रभु राम चंद्रकी प्रभु चलकर आपारी कुटिया को पवित्र कीजिए प्रभु नहीं केवर्द हम चौदे वर्ष तक किसी नगर या गाउं में नहीं जा सकते चौदा वर्ष तक जैसे आपकी इच्छा चलकर थोड़ा फलार कर लीजे मीठे पलें तादे तादे आई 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 चलना आगे चल्दी प्रभु प्रभु होई डोलेरे डोलेरे प्रान मिला हमको भरतान आज क्यों न करें हम कुमान घर आए भगवान हमने घर आए हमने घर आए हमने घर आए भगवान हमने घर आएख 750 अएया जिर आए से ऽोगगदे लुए देच nee महिए ओ बड़क भीई ना राघ मुख्ञारन भीई भॉतबड़Le मेरे हम आज आई बड़ी शुख भड़ी है डोले नदिया का जल डोले लहरे चल चल डोले नईया मचल लागी आनंद की ये जड़ी है धरती उतार रही आरती धरती उतार रही आरती भूल परसा रहा आसुमा अमले घर आए भगवान पड़े चोटे हैं हम नहीं सीख परम नहीं जाने धरम कैसे पूजा करे हम तुमारी कहा कलिया पिछाए कहा दीपक चलाए महा चंदल लगोई वित जाने नहीं हम ये सारे बड़े चोटे हैं हम नहीं सीख परम नहीं जाने धरम कैसे पूजा करे हम तुमारी के नहीं जोडे हम हात खड़े सामने जोडे हम बात खड़े सामने हमको अपना लो किरफाने धा हमने खर आए हमने कर आए भगवा करे डुलिरत मिला हमको हमरत आज कुर रगले हम आज कर आए वभनी खड़ी आई, वभनी खड़ी आई, जबनी खड़ी आई राम, सुमन, तुम आगे, तुम आगे, सुमन, कहा है, मेरे बच्चे, मेरे बच्चे कहा है, सुमन, तुमन, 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 तुमन करेंकने दोर भलत जो जोजाएजार कि अप्सी नहां Про तुम रो रहे हो क्यों बोलो आपकी माताजी ने महरास्ती दो वर मांगे थी भरत को राजगद्धी और शीराम को चौदा वर्ष का बनवास मंत्रीवर उनके बन जाने के बाद महराज का सवर्गवास हो गया पिता जी का तरखो मां इस खुशी में आर्पी उतार रही है तुम राजा हुए इस खुशी में तुश्ता भरत ये क्या इस बिचारी की साहिता से तुमने अपना सुहा गुजार कर मुझे राजा बनाना चाहा यही न भरत महराज अपनी मौत से मर गए इसमें किसी का क्या दोश है सारी बुरा इति जड़ यही है भाईया क्या क्या कर रहे हो चोड़ दो उसे चोड़ दो भरत शुट्रगार भरत उसे चोड़ाओ उस पापिन को चोड़ाओ जिसके कहने से तुमने मेरे पिता की आत्या किया भरत तुम तुम यह कह रहे हो आज मैं कह रहा हूँ कल सारा संसार कहेगा वरतमान कहेगा भविषय कहेगा एक दुष्ट दासी के कहने से तुमने अपने पती की हत्या की है रगुकुल की शांती की हत्या की है स्वर्ग को लजाने वाली अरुथ्या की हसी खुशी की हत्या की है मैंने सबकुछ तुम्हारे सुख के लिए किया है बेटे के सुख के लिए अपने पती की हत्या करने वाली स्तरी मा नहीं, चांडालिन होती है मैंने तुम्हारे लिए देउताемся सदा मंगल काम नाई की आज तुम्हे मुझे चांडालिन कह रहे हूँ तुम्हारे कर्म कह रहे हैं, मेरी वाणी के रूप में तुमसे तुम्हारे दुष्कर्मों का उत्तर मांग रहे हैं हर माता अपने बेटे को राजा बनते हुए देखना चाहती है तुम्हें मेरे लिए पिताजी से राज मांगा, किन्तु श्री राम के लिए चौदा बर्स का बनवास क्यों मांगा तुम्हें बिना बाधा के राज करने के लिए तुम्हें मेरा संफूर जीवन बाधा में बना दिये श्री राम को अपने से अलग समझा, किम तु भरत को राम से अलग समझा, जर्म देते ही मेरा गला क्यों नहीं गोड़ दिया भरत, भरत, जर चांती से सोचो बेटा, मुझे बेटा न कहो, मैं रखुल की आहन पर प्रांच देने वाले महराज दशरक का बेटा हूँ भरत, पिता की आजिया का पहन करने के लिए, खुर्षि से बनवास ये वाले श्री राम लक्षुमन का भाई हूँ भरत! पत्ती सेवा के लिए राजश्रुक ट्याग देने वाली सिता का तेवा है लेकिन तुम्हारा कोई नहीं आश्रे भर तुम्हारी लिए मर गया भरत! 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 मा! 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 पैची! मा! तुम आगे मेरे लाँ मेरी आंखों की जोती वाँ पसा गए नहीं मा नहीं मेरे कारण तुम्हारी आंखों की जोती चली गए नहीं भरत, ऐसा न को जो कुछ हुआ विधाता की इच्छह से हुआ उसे माता पिता की आगया पालन करने से नहीं तुम जैसे माता के गोच से ही श्री राम जैसे पुत्र जन्म लेते हैं तुमने भाईया राम को करतवे पालन से नहीं रोका किन्तु पती शोक और पुत्र व्योग की पिड़ा से आचल भर लिया तुम आगे भरत मुझे राम के व्योग का दुख नहीं स्वामी के व्योग का पिता जी मेरे कारण आपकी मृत्यु हुई मेरे कारण राम सिता लक्षमुन को बन जाना पड़ा और मैं और मैं राज्शुक के लिए जीवेच हूँ धिकार है मेरे जीवन पर धिकार है मेरे जीवन पर धिकार है यह असा मर्थ है। ऐसा न कहो बेट्टा, ऐसा न कहो। नहीं मा, नहीं, मैं श्री राम को हपस लाने के लिए भी बनने जाओंगा। श्री राम बड़े द्यालू है, वो मेरी प्रार्थना नहीं ठुकराएंगे, माहन नहीं ठुकराएंगे। मैं उन्हें आवश्य लेहूंगा ज़रूर लेहूंगा मारे परेश्ट यह देखिए रामपर जनकी तुम्हारे साथ होने से बंधी मेरे लिए आयोध्या बन गया है भाया भाया क्या बात है लग्साँ भरत हमसे युद्ध करने आ रहे हैं कारण राज्य का लोब भाई को भाई का शत्रु बना देता है तो भरत के राजसुप के लिए मैं जीवन भर बनवासी रहूँगा उन्हें कभी युद्ध करना नहीं पड़ेगा स्री राभ, स्री राभ, राभ, राभ स्री राभ, स्री राभ विया, भराभ! विया! पराभ! स्री राभ! पराभ, राभ, भराभ, भर्या! कि असुआ है कि पूलते हो भरत प्रेम के साथ भरत का Pixyang कि अ भाईया जया सागर माता सेफत का प्रणाम स्विकार करो माता प्रसंद रहो भाईया लक्षमाण भाईया लक्षमाण स्री रामसिता ने तुम्हें अपने चरणों की छाया दी मैंने क्रोध में आकर आपको बड़े अपमानभरे शब्द कहें मैं इसी योग्या हूँ और लजजित न करो भाईया मुझे कठोर से कठोर दंदो मेरी जीव काट लो मैं नीच हूँ मैं पापी हूँ नहीं नहीं तुम मेरे प्रिय भाई हो भाईया एक्षमाण भाईया गुरु देव आप भी यहाँ चले आएगगा आपके बिना उन्हें उपदेशंक्न देता होगा और आपके बिना उन्हें सुसंमती कौन देता होगा महाराज रहे ही काउँ उनका स्वर्गवास और शिरी राम स्वर्गवास पिता जी बनवास के पहले कर्टव मेरे आधीन था अब मैं कर्टव के आधीन हो गया हूं जिस आधरश को लेकर पिकाजी ने प्राण थ्याग दिये उसे मैं कैसे छोड़ सकता हूं जाओ फरत अयोध्या का राची करो नहीं आपके बिना में वापस नहीं जाओंगा नहीं जाओंगा हठ न करो फरत मुझे अपना कर्टवे पालन करने दो और तुम अयोध्या जाकर प्रजा की सेवा करो है यह मेरी आज्या है अक्या है आठैक है किए के आज़िए कि सव्श में मुझर्या को कि मुझ इसे कुछ ना होगा मुझे कुछ ना हो होगा कैसी प्रेंदा चाते हो भाति आपकी प्रेहन चाहता हूं प्रभा अवध्या के राज सिहासन से, ये पादुकाय मुझे सेवा की प्रणा देंगी, इन्हें ही दे दीजिये प्रभु तुम्हारी यही इच्छा है, तो यह दो मुझे से, ये आगाद दो प्रुटार्या आपके प्रुटार्या प्री याम से रशी, फ्री राम सम्लाकी, फ्री अर्लार्या कर दो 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 लुट beneath कर दो बार बार बगिया में कोयल ना बोले बार बार होती ना भूल एक बार जीवन में आता पसंत है एक बार खिलता है फूल बार बार बगिया में कोयल ना बोले बार बार बगिया में कोयल ना बोले ये बल खाती खटा राज के पट को हटा दिमे दिमे जुम रहे देखो देखो मुख की छटा मद भरी ठंदी हावा जुप की सिपा सुमया केहती है फ्रीत लगा पलको से धूर न जा आजरे फ्रीत करे प्रीत करे प्रीत करे बार बार बगिया में कोयल ना बोले बार बार बगिया में कोयल ना बोले ने नारस के भर कजर किदार करे चितवन बान लिये छुप छुप वार करे कलिया रूप सजे प्यार फैंजनिया बजे रुम जुम नाच जिया तन मन भान तजे आजरे फ्रीत करे प्रीत करे फ्रीत करे बार बार बगिया में कोयल ना बोले बार बार होती ना बोल एक बार जीवन में आपा भसंत है एक बार खिलता है फूल बार बार बगिया में कोयल ना बोले बार बार बगिया में कोयल ना बोले स्पष्ट कहो देवी क्या चाहती हो तुम्हें चाहती हो मैं विवाहित हूँ तो क्या हुआ, पुरुष तो एक साथ कहीं विवा कर सकता है? मैंने जीवन में एक नारी व्रत पालन करने का प्रण किया है निश्ठुर मैं तुम्हें कैसी लगती हूँ? सुन्दर, अती सुन्दर तुम उससे ब्याह कर लो न? मेरा तो ब्याह हो चुका है विश्वास नहो तो देवी से पूछ लो समझी, यही मेरे मार्क में बाधा है मैं लंकाधी पती रावन की बहन शूरपन खाऊ तुझे हेस्ट चबा जाओंगी रावन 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 उस, उन चोग्रों की यह हिम्मत उन्होंने तुम आरी नहीं बलकि सारी लंकाधी नाथ आकी है और तुम अब तक शांत बैठे हो अब शांती का जब तक राम लक्षन से तेरा बढ़ना नहीं बैठ सकता उन बनवाशियों के साथ सारी आई जागी भी नाथ काट डालूगा उसका उपाए मैं बताती हू कहो राम की पतनी सीता का हर अंकल लाओ ठीक है ऐसा ही होगा मैं सीता को लंका की पड़तरनी बनाऊंगा पारीच मामा लंकेश यहां कैसे मुझे तुम्हारी सहायता चाहिए मामा मैं तयार हूँ तो तुम्हे स्वण मरिक बनना होगा मैं सीता का हरन करूँगा एसे पापकर्म में मैं तुम्हारी कोई सहायता नहीं कर सकता तो मैं तुम्हारी हत्या कर डालूँगा तुम्हारे हांथों मरने से अच्छा है इससे राम के हांथों मरूँ तो मुझे पौंगा तो जाओ शीति मेरी ऐजय का पालंद करो और आपकी जीवन की कड़वाहत का नाम क्या है सीता का अवियोग भले ही वो पलभर के लिए क्यों नहों स्वामी देखिये सोनिक अमरिक आश्चर न शास्त्रों में पढ़ान कानों से सुना आज आखों से देख लीजी कितना सुन्दर है संसार में ऐसी बहुत सी वस्तों हैं जो दूर से सुन्दर दिखाई देती है मुझे उसका चर्म ला दीजी प्रभू कंचुकी बनाऊंगी अपनी सुन्दर्ता बढ़ाने के लिए दूसरों की सुन्दर्ता नष्ट करना पाप है सीते सुन्दर्ता का बढ़ाना कोई पाप नहीं है प्रभू किन्तु विपत्ती का कारण अवश्य है तो आप मेरी इतनी सी विच्छा पुरी नहीं करेंगे अवश्य करूंगा लखमर्ण सीता की रक्षा करना और जब तक मैं लौट करना आउं पर्ण कुटी के बाहर न जाना जो आग गया करेंगे करेंगे करें दिल्टा सिर्टां मुझा लुटा लुटा करें आmostे जारीा जाना करें आराल अराला लुटा-टूरा लुटा । सीदे लक्षमा मारीच लक्षमान लक्षमान स्वामी तुमी सहता के लिए पुका रहे हैं और अभी भी तुम यहां खड़े हो जाओ जल्दी जाओ उन पर कोई संगट आ पड़ा है जिनका नाम लेते ही संगट दूर हो जाता है भला उन पर कैसे संगट आ सकता है समय विप्रित होने पर सब कुछ हो सकता है जा हुलाओ उनके सहता के लिए जल्दी जाओ लक्षमान किंतु उनकी अग्या आध्या के भाहने तुम अपना कर्टेव घू रहे हो आपकी रक्षा करना ही मेरा कर्टवय है इस इस कर्टवय के पीछे तुमारा दूश्धी तवार्ध चिपा है माता लक्षमन, श्री राम के भिना सीता इस धर्ति पर नहीं रहेगी उसके पहले लक्षमन के शरीर में प्राण नहीं रहेंगे माता माता के रूप में मुझे स्विकार करते हो, तो शीगर मेरी आज्या का पालन करो यदि आपके यही आज्या है, तो मैं जाता हूँ आप इस लक्षमन रेखा के भीतर सुरक्षित रहेंगी करते हैं प्रणाम महाराज अखंड सवखाग्यवती भाव मैं बंधी विख्षय नहीं लूँगा मैं रेखा के बाहर नहीं आ सकती तो मैं भुखा ही चला जाओंगा ठेरिये श्री राम के दुवार से कोई भुखा नहीं जा सकता लक्षमान तुम सीता को अपके ली छोड़कर कर चलिया आए आप नहीं तो मुझे पुकारा था वो मेरी आवाज नहीं थी लक्षमान निश्चे कुछ प्रपंच मालूब होता है चलो जदिक चलिए जान के नहीं है लक्षमान भाईया मुझे कुछ संध्य हो रहा है यह देखिए सीते मता सीते मता सीते मता सीते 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 आज तुम्हें देखे बिन दो नैनारी तेरी ते सीते सीते है जल थल है तशों दिशाओ है उपवन है विक्ष लताओ मुझे प्रिया का पता बताओ कहां छुपी है सिया दिखाओ प्रान बिना अब इस जीवन के कैसे पल भीते भीते सीते सीते भटाहर दे बनवा सिराम का करुणा से भर गया गला उधर लंक पति गगन मार्ग से ले सीता को संग चला अवसर पाकर उस विमान से सीता नीचे खूद पड़ी सीता नीचे खूद पड़ी पंखो पर ले उसे जटायू उतरा नीचे उसी घड़ी सीता के हित दास राम का रहा डटा किन्तु जटायू का तलवार से पंख कटा भरती पर बेहोश जटायू रावन पुडा गगन में आये राम जटायू जिनको बुला रहा मन मन में कहा जटायू नेहे रगवर घटना है घनगोर अन्याई का नाम है रावन पुडा है दक्षिन ओर हे राम हे राम फिर सीता को चले ढूंडने राम लखन दो भाई पीछे से राक्षस का बंध ने छुपकर आँख लगाई हाथों में लेकर लक्षमन को उसने तुर्त उचाल दिया जिसे देख भगवान राम ने उस पापी का प्रान लिया नील गगन में लक्षमन को उसने चक्कर में डाला राम भक्तवर हनुमान ने आकर उन्हें संभाला हनुमान ये युग युग के राम चरन के दास आये पास बुझाने अपनी जनम जनम की प्यास है राम श्री राम है राम कंधों पर ले राम लखन को निज परभत कर आया बाली से दुख्यारे इस सुग्रीव से मेल कर आया हनुमान के कारण फिर सुग्रीव का कल्यान हुआ हनुमान के कारण फिर सुग्रीव का कल्यान हुआ एक बान से व्रिक्ष गिरे तब बाली का बलिदान हुआ बाली का बलिदान हुआ श्री राम चंडर की ये फिर प्रस्थान किया सबने और महिमराम की जानी हनुमान ने मांगी राम से उनकी एक निशानी प्रभु राम ने अपनी अंगुठी देकर की अगवानी उडो उडो बज रंग बली मा सीता तुम्हें पुकारे मा सीता तुम्हें पुकारे मा सीता तुम्हें पुकारे मा सीता तुम्हें पुकारे सीता तुम अब तक जाग रही हो? श्री राम दर्शन की प्यासी आखों में नीन कैसे आ सकती? नीन्थ? नीन्थ हमें भी तुनियाती जान की तुम जैसे पापी कभी सुख की नीन नहीं सो सकती नीन के तुम्हार प्रेमी हुं सीता मैं तुम्हें तीनों लोग का सुख दे सकता हूँ श्री राम के जनों में जो सुख है उसके आगे तीनों लोग का सुख तुच़ है सीता! राम बनवाशी है वो मेरे प्राना धा र। त्रिफोन विजेता हूँ तभे मुझे काईरो की तरह चुरा लाए नीच, पापी, तुष्ट सीता, तु यू नहीं मानेगी अब मैं बलपूर कापी इच्छा पूरी करूँगा लावड, लावड नलकुबेर लावड, भूल गया मेरे श्राप को याद रख, किसी सती के सते खेलने का प्रयास करेगा तो तेरे सिल के साट टुकडए हो जाएएएए साट टुकडए हो जाएएएए सीता मैं तुझे एक महीने का समय और देता हूं पिर भी तेरा मन न बदला तो मैं अपनी इच्छा पूरी करके रहूंगा कर दो कि लिए भाल Şimdi है कि लिए s Concept अ कि लालो ंर मेरे प्समन कषिती कर दो काम होती है श्री राम का दूद्ध अनुमान श्री राम का दूद्ध एक बनर उसका प्रमान ये नूठी है मा स्वामी मेरे स्वामी कुछल पुर्बक है ना हा माता और भाईया लक्षमन वे भी हनुमान क्या स्वामी कभी मुझे भी याद करते माता विरीः में जितना दुख آپ सहन कर रही उससे कहीं अधिक दुख प्रभू श्री राम सहन कर रहे है यह स्वामी थीरिष figures मेरे वहां पहुंचते ही तहु श्री राम की वानर सेना लंका पर चठाई कर देगी उस सेना में सभी वानर तुम्हारे तरह है हाँ मादा फिर तो हो चुका मेरा उधार आपको कोई संदे है हनुमान रावन की सेना में एक से एक विशान युद्धा है श्री राम की सेना में उनसे कोई कम नहीं विश्वात नहीं तो ये देखिए जय श्री राम मादा अब तो आपकी शंका दूर हुई देखा शी राम का परताब धन्यो हो रामदूत हनुमान मादा सामने वाले व्रिक्षों में सुंदर फल फूल देखकर मेरे मुँमें पानी भराया है आप आगयां दें तो थोड़ी पेट पूजा कर दो अखकthere सुंदर प्रिक्ता सुंदर फू़ masterpiece सुंदर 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 कर दो जान बुछ कर अपने परान दुआ रहे हो, मुझे पकड़ना कोई खेर नहीं इक आमनुक्त परामा पास्ति केसे बच्ता है? बरामो चान? पकड़ लो इसे पिता जी ये वही वानर है जिसने सारी अशोपाटी का उजार दी वानर कहां से आया है कौन है तू बेगनाद ये कुछ कम देखते हैं क्या चुप रहे मैं पूछता हूँ तेरा परिशे क्या है ऐसे पूछो ना मैं श्री राम का दूथ हूँ राम का दूथ मेरा नाम हनुमान है और काम जो कर दिखाया है उसे बाब बेटे दो न जानते हैं वानर अधिक भलबड कर बाते न कर इस समय तू हमारे बंधन में है तुम्हारे बंधन में मेगनाथ ये तो ब्रह्मा जी का मान रखने के लिए में बंद गया था नहीं तो ये देख इंद्रजीत देख लिया राम नाम का प्रताप हाँ हाँ देख लिया कंतु तुम्हारे पिता देखते हुए भी अंदे बने हुए हैं क्यूंके उनके दिन बुरे आने वाले दुष्ट वानर्ट मेगनास से तुझे जीवित पकड़ आने के लिए कहा ये मेरी भूल थी तुमने एक नहीं कई भूले की है रावन अपनी बेहन शुरुपनका की बातों में आकर श्री राम से वैर किया ये तुम्हारी पहली भूल है माता जानकी को चुड़ा कर ले आए ये तुम्हारी दूतरी भूल है और मुझ जैसे अतिती को बैठने के लिए आसन नहीं दिया ये तुम्हारी तीतरी भूल है तुमने मुझे आसन नहीं दिया कोई बात नहीं मैं सौयम अपना आसन बना लूँगा जे शिरिणा जे शिरिणा समय रहते ही अपनी भूलें सुधारो वरना पश्टाना पड़ेगा मुझे तेरे उपदेश के आउर्शक्ता नहीं आज मालूम हुआ कि तुम केवल नाम के ही महापंडित हो प्रंतु वास्ति में अहंकारी और महामोर थो वादर अपना मुझ संभाल तु होई संभाल माता जानकी को लेकर श्री राम की शरण चल वह बड़े द्यालू है तुझे अवश्च्षिमा करेंगे मेगनास इसका सरूरा दो ये श्री राम भाई ये क्या कर रहे हो एक दूद की हत्या करके अपनी कीरती को ला जाना चाहते हो स्रेशी कहते हैं पिताजी लेकिन हम इसे दंडा वश्चे देंगे वादर को अपनी पूँच बड़ी प्यारी होती है पिताजी इसकी पूँच में आग लगा दी जाए तो लगा दो आग तो लगा दो आग का अफ लगा धर बड़ट हाओ बड़ हाओ हाओ पर कर दो यंस कर दो लगो सब्सक्राइiendo स्रेव दो हम एकाता हो और कर दो हमारी और काता है माता, रावन की लंका का विनाश हो रहा है, वो देखिए अल्याग तुमने लगाई हमान, नाम मेरा है, काम शिरी राम का, धन्यो हो वीर, तुम्हारी स्वामी भक्ती देखकर, मैं आशिरवात देती हूँ, कि आज से जो भी सिंदू लगाकर, तुम्हारी पुजा करेगा, उसे मनव आंचित फल मिलेगा, एक और कृपा कर दीजिये म माता, क्या फिर भूप लगा, नहीं माता, नहीं, मैंने आपके दर्शन किये, इसका प्रमान चाहिए, ये चूडा मनी ले जाओ, और प्रभु से कहो, मेरा शिग्रे ही उद्धार करे, माता ने ये चूडा मनी दी है प्रभु, सीटे, हनुमान, सीटा वहां कैसे रहती है, कैसे दिन राद बिताती है, क्या करती है, कैसे जीती है, आपका ही नाम लेकर जीती है, प्रभु, किन्तु, किन्तु क्या, मुझे भेह, कि आपके भी योग में अभीर होकर, माता कहीं प्रान न त्याग दे, तो सीटा के बिने राम का जीना भी विर्थ होगा, पवन कुमा, तो शीगरी उनके दुख का अंत कीजिये प्रभु, अंत आ गया है, कौन कहता है मुर्क? श्री राम का प्राक्रम, उन्य साधरन मनुश मत सम्झो भिया, अपनी और लंका की भलाई चाते हूँ, तो माता जानकी को लटा कर, श्री राम से श्यमा माग लो, मैं प्रात्ना करता हूँ, श्री राम से श्यमा माग लो, भ outside विनाश काले, विपरीत बुद्धी, सकते हैं, विजय हमारी होगी, किन्तु लंका पहुंचने के लिए सौ योजन का समुद्र कैसे पार किया जाएगा? प्रभू, नन लिव जैसे श्तिलफी हमारे पास है, शेट मांधने के लिए किवल आपकी याध्या की देर है मार्भू, मार्भू, मार्भू रिशिंजी, आप यहाँ? श्री राम की शहन में आया हूँ, रामभक्त तो आये न, आये प्रभू, यह आपके परमभक्त विभीशन है आओ, लंकेश जया हूँ, प्रभू तियावर राम चंद्र की जै बोलो सभी जै राम बने सभी का काम बोलो सभी जै राम और सब नाम जूठे यही तो नाम साचा बोलो सभी जै राम बने सभी का काम बोलो सभी जै राम प्राण जगे निर्बल में ओ, हो श्रत्था हो इस बल में पत्थर भी तैरे जल में नाम का जादू देखो पत्थर भी तैरे जल में संकट सब के पल में टले तूफानों में नाव चले पर जगमग जगमग प्रभू कर पासे आंधी में भी दिया चले दिलिलिलिलिलिलिलिलिलिलिलिलि रा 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 में बड़ी शक्ती है मा परमा मा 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 में बड़ी मुक्ती है भवसागरतरने की भाई एक यही युक्ती है कण भी था बन गया रवी कविता की बन गया छवी अर मरा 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 रटके जाकू भी बन गया कवी जाकू भी बन गया कवी बोलो सभी जै राम, बने सभी का काम, बोलो सभी जै राम और सब नाम जूटे, यही तो नाम साचा बोलो सभी जै राम, बने सभी का काम, बोलो सभी जै राम आपटना हमस युद करू प्रॉप यह सीता को लोटा दूँ खुर समझ में नहीं आता क्या करूँ श्री राम से समझोता कर लो लंकेश तू कौन है ज्यान मैं स्वैम ज्यानी हूँ मुझे तेरे उब्देश की आउश शक्ता नहीं बड़ा अच्छा उत्तर दिया लंकेश संसार में तुमसे बड़ा पराक्रमी कोई नहीं तू कौन है तुम्हारा साथी एहंकार हाँ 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 एहंकारी का सर नीचा होता है रावन दुब रहे तुम्हें सही रास्ता दिखाने वाला सुबुध्धी हाँ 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 निर्बलों का दास है तू क्या किसी को सही रास्ता दिखा सकता है अरे मैंनो होता तो तू रावन को राम का दास बना देता है कुबुध्धी तुम लोग एक ने एक दिन रिलंकेश का सरवनास करा दोगे रावन इनसे बचो मैं तुम्हें अभैदान देता हूँ प्रेम रावन प्रेम की बातों में ना आओ राम से युद्ध करो विजे तुम्हारी होगी सीता तुम्हारी होगी परंतु तू कौन है तुम्हारा शुब चिन तक लोव लोव ठीक करा है रावन तू कौन है काम जिसने तुम्हें सीता हरन की प्रेलना दी है यदि सीता को लोटाओगे तो संसार तुम्हे कायर कहेगा लंकेश तू कौन है शमा लोब की बातों में ना आओ रावन काम, क्रोथ, मत, लोब तुम्हारी कीर्थी को नश्ट कर देंगे मेरी बात मानो सीता को लोटा कर स्री राम से शमा मांग लो जिसे शमा मशें चुब रहकायर तू कौन है क्रोथ, रावन, तुम तीरो लोग के विजेता हो तुमसे कौन नहीं डरता? मैं कहता हूँ युद्ध करो राम से युद्ध करो और विजेता है जिदी रहो जाओ बढ़ा हो! मेरी बाद दू कर दो! लक्षमन, तू मुझसे लगने होया है! नभाल! झाल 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 बच्षमण के प्राण बचाएएब स्काएबी इसका एक ही उपायर है यदी कोई द्रोना गिरी से संजीव नहीं बूटी लाएब तो इन के प्राण बचाते है आग्या दीजे प्रभू, बूती मैं ले आँगा सूरज निकलने से पहले आनी चाहिए बूती की पहचान बताई है वाइद राज जिस बूती में प्रकाश हो, उसे ही संजीवनी समझना आश्किर बाद दीजे प्रभू किन्तु शीग्र लोटना किन्तु बू고 ग्र distortion प्रभू किन्तु बढ की संешत हुत किन्तु प्रभू किन्तु अबची प्राइद किन्तु किन्तु हमनी चाहिए स्भेश किन्तु किन्तु झाउम कि यहां तो हर बूटी चमक रही है कि समझ में नहीं आता कौन असली कौन नकली कि पहाड़ी उठा ले चलता हूं वाइद राज अपने आप ढून लेंगे भाई या लक्षमान उठो उठो भाई लक्षमान उठो भाई लक्षमान उठो लक्षमान नहीं तो माता सुमित्रा को क्या जवाब दूगा उठो लक्षमान अन्मान जी आगे वाई राज आप जल्दी कीजिए मैंने तो तुम्हें बूटी लाने को कहा था तुम तो पहाड़ी उठा लाए क्या बताऊं वाई राज मुझे हर बूटी में परकाश दिखाई दिया इसलिए बुद्धी चक्रा गई सुचा के पहाड़ी उठाकर लेते लूँ वाई राज अपने आप ढूंड लेंगे कर अधने वाई राज मुझे लाज पहाड़ी लेञे इसलिए पहाड़ी झाल कर दो में बड़ाए हिएा साफ ओवाहिं! कुछ अच्ध करणा statements एदम पोन्हीं कि के देखता हमें झाल इसमय में देखता है für having a खिरेषा we जोड़े रावन को नहीं, महा पंडित रावन को हाँ जोड़ रहा है युद्ध पंडित नहीं, योग्धा करते हैं जोड़े प्रावन करते हैं हाँ जोड़े प्रावन करते ह सेसे जोड़े की खांपता। ओिन्मोर्ण फीड करिनि ś smells fast हाँ Nevertheless पुपिए। हाँ झाँ इसकी नपी में अमर्त अंक심 नाभी में बाण मारी ये ये लाक्षमन रावन वेद शास्त्र का ज्याता महापंडी थी नहीं महान राजनीति की भी है प्राण निकलने से पहले जाओ इससे राजनीति सीख रहा हुआ महापंडीत रावन को लक्षमन क्या चाहते हो मैं आपसे राजनीति सीखने आया हूँ राजनीति सीखना चाहते हो किसने बेदा तुमें मैंने राम देपसे आय शुमान पाओ देखा लक्षमन तुमें और श्रीराम में कितना अंतर है चल्लों में रहकर सीखा जाता है सर पर बैटकर रहीं आयोग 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 लाश्मन सुन आयोग श्याम दाम दंट वेग इन गुणों का जो समय के अनुसार प्रयोग करता है वही सबसे बड़ा राजनिति क्या है गुरू, मंत्री, बैच, नसोया, पहरेदार, पडोसी और भाई से कभी वहर नहीं करना चाहिए इतने ग्यानी होते हुए भी आपने श्री राम से बैर किया वहर नहीं करता है तो मेरी विजय कैसे होती विजय कैसी विजय श्री राम, अपने जीते जी मैंने तुम्हे अपनी लंका में नहीं आने दिया परन्तु आज तुम्हारे सामने ही मैं तुम्हारे बैकुंट में जा रहा हूँ श्री राम कर दो कर दो कर दो कर दो और तो दो किल दो है दो 1 मिला मुदाल और कि कि शीता पवित्र है इनके इस परश्च से मैं भी पवित्र हो गया इन्हें विकार कीजिये राघव कि अनके राउ अम मैं राउद स्कार कीजिये विकल अमाता कीजिये जाउद्दी अब तुम्हें क्या उप़ार दिया जाए अपने चर्णों में जन जन मांतर के लिए श्रान दिजिए माता हमसे तुम कभी दूर नहीं होगे हनुमान प्रभू अब मुझे और कुछ नहीं चाहिए अनुमान प्राणों पर खेल कर तुमने मुझे स्वामी से मिलाया और मैं तुम्हें कुछ ना दू उप़ार सरू ये मनी माला लो कर दो हनुमान जी इन मोतियों को आप तोड़ क्यों रहे हैं मैं इन में राम ढूंड रहा हूं आश्चरिय है आप जैसा अज्यानी भक्त इन मोतियों में राम को ढूंड रहा है इन में राम नहीं तो ये मेर लिए वयर्थ है तब तो आपका शरीर भी वयर्थ है क्यों जैने उसमें राम नहीं गुरुदेव हनुमान के शरेर में प्राण नहीं श्री राम और सीता की मूर्ति थैं इससका प्रमान? प्रमान? हग की लाज तुमारे हाथ है जय श्री राव स्थम्हार नात स्थम्हार नात मुझे ख्यमा करो नात मिने दोशो नात मुझे ख्यमा करो तुझ जैसी दुष्था को चल निकल यहां से अरे अरे इस बिचारी को क्यों मारते हो क्या बात है मैं बताता हूँ ये मेरी आग्या लिये बिना दो रात घर से बाहर रही मैं अपने पिता के खर गई थी अब जूट है अब कभी ऐसी बूर नहीं होगी स्वामी हो या नहो मैं तुझे शमा नहीं कर सकता मूँ की बात इस्त्री कपाउं जो एक बार घर से निकला वो सदा के लिए निकल गया जा आज से मैंने तेरा त्याग कर दिया है नाथ मैं तुभारे पाउपरती हूँ मुच्छे ना ठुकरा चल हट मैं राम नहीं जो तुझे अपने घर में रख लूँ चुप रहो तुम महाप्रतापी श्री राम के लिए ऐसे शब्द कहते हो मैं नहीं अयोध्या का बच्चा बच्चा कहता है जो सीता रावन के घर इतने दिनों रही राम ने उसे अपना लिया लेकिन इसे मैं नहीं अपनाओंगा कितने खुशी का दिन है माता जी ने कहलवाया है के क्या यहीं के हाँ हाँ ए बोलो ना चटपटी चीज़े ने खाया करो दमाके से पाव ना रख्खा करो और तुम्हारे लिए क्या कहा हमारे लिए भला क्या कहती यहीं के वजन ना उठाया करो मिच्ची ना खाया करो स्वी राम आ रहे दासी स्वागत करती है राजेश्वार आज के शुक्खरी के लिए बढ़ाई देने आया हूं राजेश्वारी सीथे नारी के जीवन में ये बड़े आनंद की खड़ी होती है और बुरुष के आनंद की खड़ी नहीं होती क्यों नहीं सीथा का आनंद हिराम का आनद है और सीथा कीच्चा राम की इच्छा है तुम्हारी जो इच्छा हो कहो भी तुम्हें क्या दुख है देवी मेरे पती ने मुझे घर से निकाल दिया मैं नयाय चाहती हूँ राज सभा में तुम्हारा नयाय होगा दुर्मोक इन्हें सम्मान पूरुवक अतिति शाला में रखा जाए स्वामी चिंता में पड़ गए नहीं वो लोग कितने मिष्ठुल होते हैं जो अपने पत्नी को घर से निकाल देते हैं वे हरदय हीन होते हैं ऐसे लोगों को मनशे कहलाने का अधिकार नहीं मैं इस तरी जाती पर अन्याय कभी सहमें करता सीते स्वामी अभश्राम करो श्री राम चंद्रके श्रे धोबी जो बाते तुने वहां कही थी वही बाती तुझे यहां कहनी होगी मैं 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 तो महराज मैं मेरे सामने तुम्हें किसी प्रकार का फै नहीं जो कहना है स्पष्ट कहो अन्यदाता इस इस्ती के कारण धोबी समाज में मेरी नाग कट गई कैसे यह मेरी आग्या के बिना दो रात घर से बाहर रही देवी तुम्हें इस भूल के लिए अपने पती से क्षमा मांगनी चाहिए मैं इसे जीवन पर क्षमा नहीं करूँगा इसका कारण मैं नहीं सारे Table Samumpad प्रमाण के बिना संदेव यर्थ होता है और नारी के चरित्त पर बिना प्रमाण के लांचन लगाना मेरी ब्रृष्टी में घोर अप्राद अप्राद का प्रमाण मिल्जाने पर नारी को घरंड करना क्या पाप नहीं ये तो शिराज म्रादा पर कीचड उचाल रहा है कीचड उचालना नहीं, कीचड धोना मेरा काम है तुम अपने अधिकार से बहकर बाते कर रहे हो लेकिन बात सच कह रहा हूं भारो, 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 भारो चांती राम राज्य में समानता और विचार स्वातंत्र का अधिकार सबको प्राप्त आप लोग, आप लोग भले ही मुझे माट डालिये किन्तु मैं पूछता हूं कि दुश्मन के घर में रही वी पत्नी को आप लोगों में से कितने लोग हैं कि जो सुईकार करेंगे, बोलिए, बोलिए आज राजा और परजा दोनों का न्याय होगा लंका में सीता की अबनी परिक्षा हो चुकी है उसे अयोध्या वासियों नहीं देखा क्या आयोध्या की प्रजाप उसीता के प्रति अविश्वास है आपकी आखों में यह आँसू, इसका कारण? मुझे सीता का त्याग करना होगा त्याग? राज रानी सीता का त्याग? उनका दोश? उसका दोश यही है का वो बिल्कुल निर्दोश है फिर भी आप उनका त्याग करेंगे क्या करूं लक्षमान? आउध्यावासियों को रावन के या रही सीता पर संदेः है संदेः है आउध्यावासियों को उन पर संदेः करने का क्या अधिकार है? राजा का जितना अधिकार प्रजा पर होता है प्रजा का भी उतना ही अधिकार राजा पर होता है अध्यावासियों के संदे के समाधान के लिए मुझे सीता का त्याब करना ही होगा लक्षमान, कल सीता को बन में ले जाओ नहीं, नहीं भाया, मुझसे आग की इस कठोर आग्या का पालन नहीं होगा नहीं होगा होगा और यह कारे मुझ से नहीं होगा तो क्या मैं मालू, आज से लक्षमन अपने भाही राम की आज्या का पालन नहीं करेगा भाया तो कल प्राककाल सीता को बन में छोड़ाँ आधर्श के विना जीवन व्यार्थ होता है, लक्षमन आध्रश में जीवन भी कभी-कभी व्यर्थ होता है कि शमा करे महारानी जी आज महाराज से कोई नहीं मिल सकती पुजारेन अपने देवता से नहीं मिल सकती क्यों क्या बात है महाराज राम से आज कोई नहीं मिल सकता महारानी तुम्हें मालूम नहीं उन्होंने मेरी इच्छा पुरी करने के लिए मेरी बन जाने का प्रबंद किया है स्वामी शायद इस बात को भूल गये है तुम जाके उन्हें सुचित करो, वो दोड़े आएंगे जाओ, शिग्रस सुचित करो कैसे सुचित करो महारानी, उन्होंने द्वार बंद कर लिया रीदय का द्वार तो नहीं बंद किया आरिये, स्वामी, द्वार खोलिये स्वामी, द्वार खोलिये स्वामी स्वामी स्च में द्वार बंद कर लिया है राघव प्रजा की भलाई के ध्यान में ऐसे डुबे हैं कि उनको मेरी आवाज भी सुनाई नहीं देती बड़ी विच्चित्र है ये राज मरियादा इससे तो कहीं अच्छा था हमारा वो वनवास का जीवन वहां राघव केवल मेरे थे यहां सारी प्रजा के हो गए हैं महारानी महारानी अब तयार है हम जड़ानी मेरे झालिव चाहरा यहां सारी झालिव याज़ के ढ़ते ईटार यहां सारी है अचछा थाज़ प्रिंग प्रफेव चितो अद्दी तो कि राज़ वहां सारी नहीं जैसने महारा जोलगत बादी बड़ादीन लक्षमन तुम्हारे भाईया कितने अच्छे हैं मैंने तबोवन देखने की इच्छा प्रकत की किया और उन्होंने शिग्रही प्रवन करा दिया लक्षमन तुम बोलते क्यों नहीं क्या मुझसे रूठे हो नहीं माता तुम रो रहे हो क्या बात है जल्दी रत रोग दो मैं कहतें जल्दी रत रोग दो लक्षमन रोको रत लक्षमन बोलो क्यों रो रहे हो बोलो लक्षमन लक्षमन तुम भी मेरी सौगंद है लंका में रहने के कारण अयोध्या की प्रजा आपकी निंदा करती है इसलिए रो रहे हो नहीं माता मैं रो मैं इसलिए रहा हूं कि निर्दोश और निश्कलंग जानते हुए भी शीरी राम ने आपका त्याग किया है श्री राम ने भी मेरा त्याग क्या है श्री राम मुझे अपने लहरों की गोद में च्छिपा लू मेरे बद्दी श्री राम ने मेरा परित्याग कर दिया है कि मा की ममता का दौार फुत्री के लिए सदा ही खुला रहता है पता के खरदय में भी पुत्री के लिए सदा ही थान रहता कौन? तुम्हारा पिता बालमी मुझे मर जाने दीजी री शीवर इस जीवन पर तुम्हारा ही अधिकार नहीं है बेटी, श्री राम की वंच रक्षा के लिए तुम्हे जीना ही पड़ेगा कैसे जीओ, कहा जाओ, कहा रहो मेरे आश्रम में जब रिशी पत्निया पूछेंगी, तुम्हारे पते ने तुम्हें क्यों छोड़ दिया इसका उत्तर मैं दे लूँगा, चलो, आओ कल्याणी, आओ ये है तुम्हारा आश्रम कात्मी, कात्मी गुरुदेश आज्या, गुरुदेश ये ये मेरी पुत्री है आपकी पुत्री, इनका शुब नाम नाम बड़ा शुब नाम है बन देवी ये कहां से आई है ये ये सस्वाल में थी और अब अपने नहियर है कुछ दिनों तक तो ये रहेंगी ना गुरुदेश हाँ हाँ अहो भागे start सुझे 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 सकुझे सhen मिठे मिठे पले देखो नाली पे जूले बतियों के जाओं में दोनों फले फूले दुप दुप नोनों राम के वायों जीवन में जू रूम पर छायों दिक पने ना दो, लर्य ना जूले गुरुदे, इंका नाम क्या रखा जाए? इंका नाम? इसका नाम है लौख और इसका नाम है कुष्ट लौख और कुष्ट? हां, जो सब जगह विजई हो, उसका नाम है लव, और जो सारे वातावरन को पविद्र करे, उसका नाम है कुष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष प्रजा मुझसे चाहती क्या है। प्रजा तुम्हे चक्रवर्ती देखना चाहती है। तुमसे अश्व में यग्य करवाना चाहती है। यग्य करवाना चाहती है। यग्य में मेरे साथ कौन बैठेगा। तुम्हारी धर्मपत्नी। सीता। उसे तो तुम प्रजा की इच्छा से त्याग चुके हो तो फिर तुम्हें दूसरा विवहा करना पड़ेगा गुरुदेव, क्या आपके विथान में एक पत्थी के रहते हुए इस्त्री को दूसरे ब्याह की आग्या है नहीं तो पुरुष को एक पत्थी के रहते हुए दूसरे वियाह की आग्या क्यों दी जाती है राम के विथान में ये अन्याय नहीं होगा शमा कीज्ये गृदे मैं दूसरा विवा नहीं करूगा कभी नहीं करूगा लगुष ये क्या कर रहे हो इस धोबी को दंड दे रहा हूं, सीता माता के दुखों को कारण यही है, इसी तरह हम श्री राम को भी दंड देंगे, हमारे लिए धोबी और राम एक जैसे अपराधी है, ऐसा न कहो बच्छो, राम प्रजापालक है, नियाय मूर्थी है, गुरुदेव, रामायन में आपने कह गई पे दोश लगाया है, और निरपराधी सीता को त्याग देने वाले श्री राम को न्याय मूर्थी कहते हैं, नहीं बच्छो, राम ने सीता का त्याग नहीं किया, प्रजा की इच्छा के लिए अपनी इच्छाओं का त्याग किया, उन्होंने सारे संसार को सिखाया ह कि प्रजा के दिए कैसे कैसे त्या करने पड़ते हैं राम मर्यादा पुर्शोत तम है तो हम क्या उन्से कम है कम कैसे हो सकते हो तुम भी तो राम जैसे महान पिता की ही संतान हो अच्छा जाओ अभ्यास करो जाओ अरे तुम किस परम पिता की संतान हो गुरु जी ने कहा नहीं के हम मानपुनुष के संतान है तुम्हेरे पिता का नाम क्या है पिता का नाम अरे बोलो ना बोलो ना बोलो बोलो अरे मालूम हो तब तो बताएंगे अरे भाई बिचारे के पिता ही नहीं है तो नाम क्या बताएंगे तो नाम क्या बताएंगे क्यों? क्या बात है, बेटे? हमारे पिता का नाम क्या है? तुम लोगों ने आज तक पूछा नहीं आज पूछते हैं, बताओ तुम्हारे पिता का नाम हाँ हाँ, जिल्दी बताओ, मा, जिल्दी बताओ कैसे बताओ, लाउकोष? तुम्हें उनका नाम बताने में कोई आपती है क्या वे अधर्मी है नहीं क्या वे राक्षिश है नहीं कार है कुरू है ना प्यार है नहीं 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 बाद लो बाद लो बरसो नयन की कोर से पिछलियां कड़ पोर जैती होर से बाद लो बरसो नयन की कोर से ए घटाओ गर्जना को काम लो ए घटाओ गर्जना को काम लो आज मेरे करुण स्वर से काम लो आज मेरे करुण स्वर से काम लो बंध गया सावन नयन की कोर से बाद लो बाद लो बरसो नयन की कोर से जहर को अमरित समझ कर पीर दे जहर कर अमरित समझ कर पी रही मीन जल बिन दीन होकर जी रही प्रान कड़ पे भांग्य के छक जोर से बाद लो बाद लो बरसो नयन की कोर से बिजनियां पड़कर अर गय की और से बाद लो बरसो नयन की कोर से कर्यानी कर्यानी कुरुदेप कुरुदेप मैं तुम्हारी बीडा समझता हूं कुत्री मैं कब तक लोकुष से उनकी पिता का नाम चिपाती रहूंगी समय आ गया लोकुष को अपने पिता का नाम मालूम होगा और अध्यानी वासियों को उनकी फूर का पता चल जाएगा अध्यानी वासियों कुत्री वासियों कुत्री पिता का नाम चिपाती रहूंगी वह मैं भी गुरुदेव के साथ जाने की आगया दो इमा मा गुरुदेव कहां जा रहें? अध्यानी मा हम भी गुरुदेव के पूझियों उनकी रामायन की प्रिय पात्र महश्यराम को देखेंगे वहां की निर्दे प्रजा को देखेंगे लोकुष तिर ऐसी जगह जाने की आवश्चक तक क्या है? मा, उस धर्थी की धूल माथे चड़ाएंगे जिसे सती सीता का पवित्र चरांच चूमने का सवभाग्य मुद। मा, क्या हुआ मा, क्या हुआ? मा, क्या हुआ मा? कुछ नहीं, कुछ नहीं तुबहें मालूम है, गुरु दिप आयोध्या किम जा रहे हैं? मैं बताता हूँ जाओ बच्छो, अपना पाश आतरो जाओ जाओ आयोध्या से निमंत्रन आया है निमंत्रन, आयोध्या से आया है? हाँ, श्री राम अश्वमेथ यक्य कर रहे हैं रागाओ, अश्वमेथ यक्य कर रहे हैं? हाँ, कल्याणी बिना पत्नी के अश्वमेथ यक्य कैसे होगा? रागाओ ने शरीट से मेरा त्याग किया था आज रेते से भी थैग दिया आप ही बताइए गुरु दिर मैं कैसे जीू, किस आशा से जीू धी रज रखो, मैं स्वयम अध्या जाकर देखूँगा यदि शी राम ने दूसरा प्राह कर लिया है तो मैं समझूँगा मेरी रामायन का पात्र ये राम नहीं कोई और राम है, राम में मेरी भक्त छूती है विश्वास छूता है, मेरी रामायन छूती है हम राम चंडर की चंडर करा में भी कलंक दिखनाती है नारी की आसुओं से लेखी रामायन तुम्हे सुनाती है इन तारों ते अंगारों की जाकार नहीं सुनवाते है ये श्लोक नहीं अध्याचारों के अगनिवेत हम गाते है भारत की सीताओं के दुखडे जब तक होंगे चूर्ण नहीं हेरा ये राम दुवाई रामायन तब तक होंगी संपूर्ण नहीं संपूर्ण नहीं भारत की सीताओं के दुखडे जब पुरुष परीक्षाए लेगा नारी में दोश निखा लेगा सती पर विश्वास नहीं करते पती उन्हें अग्मी में ठालेगा नारी पर लांचन जोला की लपटे होंगी फूर्ण नहीं हेरा हेरा तुमारी रायन तब तक होगी संपूर्ण नहीं संपूर्ण नहीं भारत की सीताओं के दुखडे जब रामराज के निर्माता धूबी की बात में आएंगे भारत भविष्य की माता को भोके से बन में ठुक राएंगे भारत भविष्य की माता को भोके से बन में ठुक राएंगे भारत भविष्य की माता को भोके से बन में ठुक राएंगे लिखने को परिपून नहीं हेरा तुमारी रामायन तब तक होगी संपून नहीं संपून नहीं भारत की सीताओं के दुखने जब तक होगी चून नहीं ए राम ए राम तुमारी रामायन तब तक होगी संपून नहीं संपून नहीं भारत की सीताओं के दुखने पुर्षों की नीती अनीती बनी चलती है नारी के पावन जीवन को छलती है स्वुते की संधर दर्बी है जब स्वयं जान में जगद अपा जलती है जान में जगद पाजलती है जगद अपा जलती है देखेलो, शीराम चले गये जैसे हिर्दहिन यहां की प्रजा है वैसे हिंका राजा चलो कुछ बहिया, चलो यहां से. आप लोगों ने सुना बालक क्या कह गए? श्री राम का दुख देखकर और सीता के कथा सुनकर भी आप लोगों का रिजन नहीं बिगलता. कथा सुनने से सीता का कलंग तो नहीं मिठता. सीता तो सदयवनिष कलंग रहेगी. किन तुद्धान रखिए, आयोध्या वासियों का कलंग कभी नहीं मिठेगा, कभी नहीं मिठेगा. गुरुजी सच कर रहे हैं, जब तक ये दुष्धो भी जीवित रहेगा, आयोध्या का कलंग नहीं मिठेगा. मारो तुष्वा तुष्वा, मारो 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 तुष्वा, मार लेकर बाली को मारने वाले उस काहर को देखा लबकुष सीता को घर से निकाल देने वाले उस पापी को देखा गुरुदेव का डर्न होता तो ऐसे दुष्ट राम की वही हत्या कर देता तुम्हें बच्चों पर हात नहीं उठाना चाहिए था गुरुदेव वे श्री राम की मरियादा की हसी उड़ा रहे थे विचार स्वतंद्रता का ये अजिकार उन्हें मैं नहीं दिया है अपने अनुभाव से वे श्री राम को अच्छा कहें या बुरा तो क्या श्री राम ने दूसरा विवा नहीं किया है गुरुदेव गुरुदेव है इश्वर मैंने अपने स्वामी पर संदे किया मैं अपराधिनी हूँ मुझे शमा करो रागो मुझे शमा करो लोकुष। लोकुष। कि अचर में ञेल! कि पतार! में में? अप्रोश। कर दो ऐसा पराँ कर राँ जाको उष! भाँ, भाँ, भाँ! महाँ ! अबजाँ, भाँ! पाँ! जा मैं भाँ! जिकाल! लगष। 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 क्या है। बात यह है कि हमारे तपवान में बहुत अच्छा घुड़ा है। घुड़ा है। हम। चलो भीया। चलो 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 चोड़ दो बच्चो भड़े को छोड़ दो हम यह खोड़े नहीं छोड़ेंगे नहीं छोड़ेंगे आर्या वरत के चक्रवर्ती सम्राड बनने के अधिकारी अवधनरेश श्री राम चंद्रा श्री राम चंद्रा अश्रमेध यज्यकी पुकंता के पश्चाट Holy उजयी गोष्णाँ के साथ इस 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 अश्री औठेंगे जो भी इस अश्री औपर अश्री culture थे उसे सम्राड के साथ युद्ह करना पड़ेगे पन डाको can't agree or go तवी बालकों ने लक्षमन जी को घाल कर दिया आश्चरी है रत तयार करो हम स्वयम उन तवस्वी बालकों का परूश देखेंगे अज़ा अज़ा ज़ा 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 खो ज़ा अला अजसीं बालकों नज़ान क्या तुम्हारे माता पिता का नाम क्या है पिता का नाम नहीं लेना चाहतें और हमारी माता है सतीश वुमणी वन्देवी वन देवी हाँ और हमारो नाम है लवकृष लवकुष तुमने हमारे यग्य का घोड़ा जों पकड़ा आप से यूथ करने के लिए हमने आपके भाईयों को मार का भगा दिया अब आपकी भी वही दशा करेंगे लवकुष तुम्हे अपनी शप्ती का इतना अभी मान है अभी मान नहीं विश्वास है तो चलाओ अपने बान तो रोकिये वार जये गुर्देव जये माता चैरो सीथे चैरो लवकुष, चैरो, चैरो सीथे ठट्या माम दूर खड़ी होका राज श्री राम का पराक्रम देखो जिनका राट देन बुर दाती हो उताइए धरोष, देलाइए बान नहीं लुक जाओ अच्छो, चैरो किता पुत्र का ये संघर्ष, श्रिष्टी में प्रल्य मचा देगा राट हो महर शिवालमेक प्रणाम आशिवाल लुकुष आपके ही पुत्र है इनके शरीर में सती शिरोमन सिता काहिरत प्रवाहित हो रहा है महामुने हाँ, पुर्षोत्तम लुकुष, पिता के चड़ों में गिरकर अपने अपराधूं की शमा मांगो हाँ, हाँ, प्रणाम करों गुरू आगया से हम आपको प्रणाम करते हैं, पिता जी मेरे पर्चों लावकुष पिता जी रİमुए स्वामी वाम्यू प्रुप असी भॉम्यू ती аमĞ भॉम्यू स्वाम deb आपकी आँखों में आँसु जानकी के वियोग के आँसु श्री राम की आँखों में कभी नहीं सुखे श्री राम प्रया के मन की शंका दूर हो गए कि गुरुदेव कि सीते कि सीते कि स्वामी कि सीते कि सीते कि आज मेरे जीवन की सारी अभी लाशाय पूरी होगी बच्चों को पिता कस नहीं मिल गया मुझे श्री राम के रिदय में स्थान मिल गया कुरुदेव को तपस्या का फल मिल गया उनकी रामायन संपूर्ण हो गई माब सुंधरे माब सुंधरे तुने मुझे जनम देकर मेरा जीवन सार्थ कर दिया आज मुझे से बढ़कर सोभा गशाली नी नारी और कौन है सदा स्वागन सीता को अपनी गोदी में स्थान दो माता मुझे स्थान दो मुझे स्थान दो इंवर्ण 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 Ma. Ma. व तिप मेझे रोदा हूएंगी, ज रान। ये रोजा है, मा sack. सी बें! Ma. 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 भन्य धन्य तुम सीते हो आवन कंगा की भारा सत्यों के इतिहास में सबसे यूँचा नाम तुमारा वाल्मी की के महापाज की करण कथा पर तुम रहनी समा गई खरतीन सीता रामायन संपूर्न हुई ऑमायन डंदुम तुम तुम तुम, जामायन डंदुम तुम समझ तुम कर दो कर दो